हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके सामने फिर एक नए टॉपिक को लेके मैं आपको पढ़ाऊंगा Third Standard Form. सो इससे पहले मैंने आपको फर्स्ट Standard Form और सेकंड Standard Form के बारे में बताया था। Third Standard Form क्या होती है? Partial differential equation. It's a part of partial differential equation. So partial differential equation में Third Standard Form में यहाँ देखिए आप पी, क्यू और एक्स, वाई चारों टर्म आती है, जेड नहीं आता यहाँ पे। इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, कोई भी क्वेश्चन हमें दे रखा हो तो हम क्या करेंगे, पी को एक्स के साथ लिखेंगे और वाई को क्यू के साथ लिखेंगे एंड then इसको सेपरेट करके सॉल्व करेंगे। यहाँ पे इनको पी को एक्स के साथ और क्यू को वाई के साथ लिख के इसको किसी एक कांस्टेंट के बराबर ले लेंगे। ओके, then इन इसको सॉल्व करेंगे और यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, पी की वैल्यू निकालेंगे। Then इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ से किसकी वैल्यू निकालेंगे, क्यू की वैल्यू निकालेंगे। एंड then हमारा फार्मूला होता है d z is equal to P d x plus Q d y and then इसको सॉल्व करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। एक एग्जाम्पल देता हूं मैं आपके सामने। बेटा एक क्वेश्चन दे रखा हमें, क्या दे रखा question, P Q is equal to X Y. Okay, so क्या होगा देखो यहाँ पे पी के साथ मैंने बोला एक्स को लेना है और वाई के साथ किसको लेना है, क्यू, और आप किसके बराबर ले लेंगे, एक कांस्टेंट के बराबर ले लेंगे। सो यहाँ से पी की वैल्यू किसके बराबर आएगी बेटा, पी हमारे पास यहाँ पे एक्स से आ रहा है और यहाँ पे आप सॉल्व करेंगे तो आप देख रहे हैं क्यू की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, वाई बाय ए आ रही है। Then आपका जो इंटीग्रेशन होगा वो क्या होगा, P d x plus Q d y. So d z is equal to P की वैल्यू हमारे पास कितनी है बेटा, पी की वैल्यू हमारे पास एक्स है डी एक्स और क्यू की वैल्यू हमारे पास कितनी है ये। Then इसका हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितनी वैल्यू आएगी, देखो z is equal to a x square by two plus y square upon two a plus c one. So ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा। क्लियर है? तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए आगे अगला क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ कैसे करेंगे इसको हम। वही सेम इस, इस क्वेश्चन में क्या करेंगे बेटा, z square P square, इस एक्स स्क्वायर को उधर ले आइए, है ना, और ये आएगा y square minus z square Q square. मैंने आपको बोला इसको कांस्टेंट के बराबर लेना है, यहाँ कांस्टेंट सब सब स्क्वायर है तो हम इसको कांस्टेंट को क्या ले लेंगे, ए स्क्वायर ले लेंगे ना। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मैं इसको छुपाता हूँ तो हमारे पास पी स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी बेटा, इसको छुपाने पर एक्स एक्स स्क्वायर उधर गया और जेड स्क्वायर का हमने क्या करा, डिवाइड करा, तो हमारे पास p की वैल्यू आएगी root of a square x square upon z. इसी टाइप से मैं आपके सामने बोलूँ, यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो क्यू स्क्वायर की वैल्यू किसके बराबर आएगी बेटा, y square minus a square upon z square. तो आपके पास क्यू की वैल्यू आएगी y square minus a square upon z. हम जानते हैं इसका सॉल्यूशन होता है d z is equal to P d x plus Q d y, then d z is equal to बेटा ये आएगा a square plus x square into z d x plus y square minus a square y z d y. इस z को इधर ले आइए आप लोग। So z d z is equal to is equal to ये आएगा root of a square plus x square d x देन प्लस ये आएगा y square minus a square d y. अब आप इसका क्या करेंगे, सीधा सीधा इंटीग्रेशन प्लस का सी वन, देन ये आएगा integration z square by two, इसका इंटीग्रेशन आएगा x by two a square plus x square plus a square by two log x plus root of a square plus x square. Now इसका इंटीग्रेशन होगा y by two root of y square minus a square plus a square by two log of y root of y square minus a square plus का सी। सो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे यहाँ पे सॉल्व करेंगे। ओके, नाउ एक और क्वेश्चन देखिए आप, इसमें क्या करेंगे, देखिए आप वही सेम पी को एक्स के साथ लिखना और वाई को क्यू के साथ लिखना है, है ना। तो इसका सॉल्यूशन देखिए आप लोग बेटा, यहाँ पे क्या होगा, इसको इधर लाइए तो y p minus two y x is equal to log q. Now y common निकल रहा है तो ये आएगा p minus two x is equal to log q upon y, इसको मैं a ले लेता हूँ। नाउ इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपके पास p की वैल्यू आ रही है a प्लस टू एक्स, और इसको सॉल्व करेंगे तो this is log q is equal to y a, तो q की वैल्यू हमारे पास आएगी e की पावर y a, ये हमारे पास p और ये हमारे पास q। So d z is equal to p d x plus q d y, then d z is equal to क्या आएगा यहाँ पे आपके पास p की value a plus two x d x plus e की power y a d y. Then इसका आप इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा आपके प्लस प्लस का c. So this is z is equal to a x plus x square plus e की power y a upon a plus का c। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। सो, मैंने आपके सामने यहाँ पे तीन क्वेश्चंस बताए Third Standard Form पे। तो Third Standard Form में होता क्या है, p और x एक साथ लिखते हैं और y और q एक साथ लिख के उसको कांस्टेंट के बराबर लेते हैं। देन p और q की वैल्यू निकाल के हम dz is equal to p d x plus d y में q dy में रख के सॉल्व करते हैं। सो, uh, मेरे वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं, अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को शेयर करते रहिए, और कोई भी आपको प्रॉब्लम्स आती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। मेरी वेबसाइट से वहाँ पे भी, वहाँ से भी आप कुछ सॉल्यूशन से क्वेश्चंस के वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। So thank you so much for watching my videos. Thank you, thank you so much.